So Thar five door लगभग एक साल के अंदर अंदर दोस्तों लॉन्च होने वाली है। काफ़ी कुछ यहाँ पे न्यू ऐड करा जाएगा compare to regular three door Thar. Yes, जो अभी आपको थार मिलती है वो थ्री डोर थार है, हमें फ्रंट सीट से ही रियर सीट में एक्सेस करना पड़ता है। बट अब ये जो फाइव डोर थार आ रही है दोस्तों, इसमें आपको सेपरेटली रियर डोर मिलेगा, तो रियर में आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं। ऑल्सो यहाँ पे आपको लॉन्गर कार मिलेगी, यानी कि लेंथ इंक्रीज करी जा रही है, व्हील बेस इंक्रीज करा जा रहा है, हाइट इतनी ज़्यादा इंक्रीज नहीं करी जाएगी। लेकिन आपको एक चीज़ जो एक्स्ट्रा मिलने वाली है वो है बूट स्पेस, तो बूट स्पेस भी आपको एक्स्ट्रा यहाँ पे मिल जाता है। So hello and welcome back to team Car Delight guys. आज थार 5 डोर के बारे में हम आपके साथ कंप्लीट डिटेल शेयर करने वाले हैं, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे from price, launch date to new features, interior, exterior complete. So firstly दोस्तों, यहाँ पे जो थार है उसमें ride and handling quality improve करी जाएगी। कस्टमर फीडबैक के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो स्टीयरिंग व्हील है अभी स्लाइटली ज़्यादा हैवी मिलता है, इतना ज़्यादा अडेप्टिव नहीं है, उसमें इंप्रूवमेंट करी जाएगी, यानी कि डायनामिक्स जो है, ड्राइविंग डायनामिक्स, उसमें चेंजेस करे जाएंगे, उसमें इंप्रूवमेंट करी जाएगी। सो यहाँ पे जो फाइव डोर थार है वो लॉन्च करी जा रही है स्पेशली फॉर दोज पीपल जैसे कि जो एडवेंचर के लिए भी यूज़ करना चाहते हैं, फैमिली पर्पज़ के लिए भी यूज़ करना चाहते हैं, बिकॉज जो फ्रंट सीट से रियर सीट में एक्सेस है वो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, तो उनके लिए जो family purpose and adventure use के लिए यूज़ करना चाहते हैं इस थार को, उनके लिए फाइव डोर बिल्कुल एक परफेक्ट कार रहेगी। एंड यहाँ पे आपको सेम थ्री डोर थार वाला ही प्लेटफॉर्म मिल जाएगा, जो कि जेन थ्री लैडर फ्रेम शासी यहाँ पे यूज़ करी गई है। इस कार ने स्कोर करे हैं global NCAP rating of four star in the test. And further more guys, बात करते हैं डायमेंशंस के बारे में। So these are the dimensions. So length and wheel base यहाँ पे इंक्रीज करा जाएगा। वाटर वेटिंग आपको यहाँ पे सिक्स फिफ्टी एम एम की मिलेगी एंड ग्राउंड क्लियरेंस अवेलेबल है टू ट्वेंटी सिक्स एम एम की and fuel tank capacity fifty seven litres की। सो ये थ्री डोर थार में आपको मिलती है, अभी भी आपको फाइव डोर थार में सेम ही स्पेसिफिकेशन मिलेगी। एंड हो सकता है गाइस यहाँ पे जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो इंक्रीज करी जाए, बिकॉज जो फाइव डोर थार है वो आपको थोड़ी कम माइलेज ऑफर करेगी because of the heavy weight, long size, यानी कि बिग साइज। थ्री डोर के कंपैरिजन में आपको फाइव डोर थोड़ी कम माइलेज देगी, तो हो सकता है यहाँ पे जो फ्यूल टैंक है थोड़ा बहुत इंक्रीज करा जाए। एंड देन बात करते हैं फीचर्स के बारे में। वैसे तो थार थ्री डोर में आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। So these are the features: LED tail lamp, fabric plus leather seat upholstery, cruise control, steering mounted audio and Bluetooth controls, remote keyless entry, rear defogger, electrically adjustable ORVM, seven inches infotainment system with inbuilt navigation. साथ में यहाँ पे टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम आपको मिल जाता है, ABS with EBD, electronic stability program, two air bags and so on. And since दोस्तों ये फैमिली पर्पस के लिए कार बनाई जा रही है, तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे न्यू एक्सक्लूसिव फीचर्स भी मिल जाएंगे जो कि थार थ्री डोर में अवेलेबल नहीं है। ऑल्सो यहाँ पे सेकंड रो में आपको एक्स्ट्रा लेग रूम भी मिलेगा, हेड रूम भी आपको अच्छा मिलेगा एंड स्पेस भी आपको थोड़ी सी वाइड मिल जाएगी कंपेरेटिवली। यहाँ पे कोई थर्ड रो अवेलेबल नहीं रहेगी, थर्ड रो जो रहेगी यानी कि थर्ड जो है compartment, that will be entire boot space. So अब बात करते हैं न्यू फीचर्स के बारे में। So these are the new features, complete list आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। सो यहाँ पे गाइज रियर में कैमरा ऐड करा जाएगा जो कि अभी अवेलेबल नहीं है। देन यहाँ पे आपको रियर में पावर विंडोज़ भी मिल जाएंगी। ऑल्सो ऑटोमेटिक एसी अवेलेबल रहेगा।
फर्दर मोर दोस्तों यहाँ पे आपको एक रियर एसी वेंट भी मिलेगा जो कि फ्रंट आर्मरेस्ट के पास प्लेस रहेगा, यानी कि आपको नीचे ही मिलेगा, रूफ माउंटेड एसी वेंट नहीं मिलता। इसी के साथ यहाँ पे आपको इंजन पुश स्टार्ट बटन मिल जाता है विद स्मार्ट कीलेस एंट्री। अब आपको लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील भी मिल जाएगा, साथ में वायरलेस चार्जिंग एंड फ्रंट में आर्मरेस्ट आपको मिलेगी विद स्टोरेज स्पेस और रियर में आपको आर्मरेस्ट मिलेगी with twin cup holders. And rear में भी अब आपको 12 वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाएगा जो कि अभी फिलहाल एज एन एसेसरी अवेलेबल है महिंद्रा शोरूम में, लेकिन अब आपको यहाँ पे कंपनी फिटेड ही मिल जाएगा 5 डोर थार में। सो डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे न्यू Features ऐड करे जा रहे हैं, टोटली वर्थ रहेगी car and everything will depend on pricing. उससे पहले यहाँ पे जो एक्सटीरियर है, एक्सटीरियर में दोस्तों कुछ खास चेंजेस नहीं करे जाएंगे। अलॉय व्हील्स हो सकता है आपको थोड़े डिफरेंट मिले, हो सकता है यहाँ पे आपको थोड़े बहुत न्यू कलर ऑप्शंस मिल जाए। ऑल्सो यहाँ पे जो डे टाइम रनिंग लाइट्स है वो इंडिकेटर्स के साथ प्लेस्ड है। अब हो सकता है कि यहाँ पे जो डे टाइम रनिंग लाइट्स है वो हेडलैम्प यूनिट में ही आपको मिल जाए। एंड अब आपको हो सकता है यहाँ पे एलईडी फॉग लैम्प भी ऑफर करे जाए। सो एक्सटीरियर में और इंटीरियर में आपको माइनर चेंजेस देखने को मिलेंगे, जो मेजर चेंजेस है वो आपको Features के डिपार्टमेंट में ही मिलेंगे। एंड ये कंप्लीट एक न्यू कार है, सो यहाँ पे obviously complete dimension changes and driving dynamics भी आपको डिफरेंट ही मिलेंगे इस कार की। एंड फर्दर मोर दोस्तों आप बात करते हैं हम इंजन ऑप्शन के बारे में। तो यहाँ पे आपको इंजन ऑप्शन तो सेम ही मिलता है, लेकिन पावर आपको थोड़ी डिफरेंट मिलेगी। So these are the engine options. 3 door and 5 door दोनों के आप इंजन ऑप्शन देख सकते हैं। यहाँ पे हमें 2.2 लीटर टर्बो डीजल इंजन मिलेगा and 2 litre M Stallion turbo petrol engine मिलेगा। दोनों ही टर्बो चार्ज इंजन हैं गाइस। एंड यहाँ पे आप पावर एंड टॉर्क दोनों ही देख सकते हैं, दोनों में ही आपको इंक्रीज मिलता है, यानी कि 20 B H P power and 60 N M of torque आपको एक्स्ट्रा मिलेगा इन डीजल। एंड पेट्रोल देखेंगे तो 30 B H P power extra मिलेगी एंड 30 एन एम ऑफ टॉर्क आपको एक्स्ट्रा मिलता है। एंड दोनों ही पेट्रोल एंड डीजल आपको मैनुअल एंड ऑटोमेटिक के साथ मिल जाते हैं, which is 6 speed. And finally बात करते हैं प्राइस के बारे में, लॉन्च डेट के बारे में दोस्तों। सो जो 5 डोर थार है, 3 डोर थार के कंपैरिजन में इसका जो प्राइस है वो 70 टू 80,000 ज़्यादा होगा, which is totally worth it. And यहाँ पे आप एक शोरूम प्राइस कंपैरिजन भी देख सकते हैं न्यू थार का एंड 3 डोर थार का, 5 डोर थार का एंड फोर्स गुरखा का। एंड ये 5 डोर थार दोस्तों लॉन्च होने वाली है एंड ऑफ 2022 में या फिर अर्ली 2023 में। तो या तो एंड में क्वार्टर फोर में लॉन्च करी जाएगी या फिर अर्ली 2023 में लॉन्च करी जाएगी। एंड ये ऑल राउंडर कार रहेगी गाइस, एडवेंचर पर्पज़ के लिए, वीकेंड यहाँ पे अगर आपको एक ट्रिप करनी है उसके लिए, फैमिली पर्पज़ के लिए भी बिल्कुल एक परफेक्ट कार आपको मिलेगी with all the features, rear AC vent and यहाँ पे आपको ज़्यादा स्पेस मिल जाता है, ज़्यादा कंफर्ट आपको मिल जाएगा, खुला आपको कैबिन मिलेगा, एक्स्ट्रा बूट स्पेस मिल जाएगा to carry all your luggages. And दोस्तों जितने भी अपकमिंग कार्स हैं, मंथली कार की जितनी सेल है, नॉर्मल कार्स की, लग्जरी कार्स की, कंपैरिजन, न्यूज़ अपडेट्स सारी हम शेयर करते हैं अपने Instagram पे, तो आप वहाँ पे ज़रूर फॉलो करें। वहाँ पे आपको बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट कंटेंट मिलता है फ्रॉम our YouTube. तो जो अपडेट्स आपको यूट्यूब पे नहीं मिलते वो आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, तो आप फॉलो कर सकते हैं। Search the name Team Car Delight on Instagram and you can check the link in description as well.